So what is up guys, कैसे हैं आप सभी लोग। आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं 5 upcoming cars के बारे में जो कि 10 लाख के अंदर अंदर हमें देखने के लिए मिलेंगी। 2023 में हमें बहुत सारे कार लॉन्चेस देखने के लिए मिले हैं, लेकिन India में जो सबसे ज्यादा कार सेल्स होती हैं वो 10 लाख के अंदर अंदर देखी जाती हैं। अगर आप लोग 6 से 8 महीने के अंदर अंदर नई गाड़ी खरीदने की सोच रहे हो इसी प्राइस ब्रैकेट में, तो ये वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। इस वीडियो को एंड तक जरूर वॉच करना, क्योंकि इस वीडियो में हम 5 गाड़ियों के बारे में बात करेंगे। अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो एक बार जरूर से कर लीजिएगा, वीडियो को भी लाइक कर लीजिएगा और बेल आइकन भी जरूर से दबा लीजिएगा। बढ़ते अपनी पहली गाड़ी की तरफ जो कि रहने वाली है new Maruti Suzuki Swift. Maruti Suzuki Swift और डिजायर इस रेंज को काफी ज्यादा डोमिनेट करती हैं। 10 लाख के अंदर ये गाड़ियां काफी ज्यादा सेल होती हैं और अब तो सुजुकी ने अपनी न्यू स्विफ्ट को टोक्यो मोबिलिटी शो में भी अनवील कर दिया है। काफी ज्यादा डिजाइन चेंजेस इस गाड़ी में हमें देखने के लिए मिलते हैं। एक्सटीरियर के बारे में बात कर लेते हैं तो इस गाड़ी में हमें new headlamps, new grille, door mounted handles, new alloy wheels, new tail lamps और बम्पर देखने के लिए मिलता है। अंदर चलते हैं और देखते हैं अंदर क्या क्या चेंजेस इस गाड़ी में प्रोवाइड करे गए हैं। इस गाड़ी में हमें नया डैशबोर्ड जिसमें floating touchscreen infotainment system provide किया गया है, horizontal AC vents, updated instrumental cluster, साथ ही साथ ventilated seats, ADAS, 360 degree camera, electronic parking brake with auto hold function देखने के लिए मिलेगा। बात करते हैं इस गाड़ी के इंजन ऑप्शंस की और काफी ज्यादा कमाल का इस गाड़ी का फ्यूल एफिशिएंसी हमें देखने के लिए मिलेगी, क्योंकि इस गाड़ी में हमें 35 से 36 किलोमीटर पर लीटर का फ्यूल एफिशिएंसी बताई जा रही है। बात करते हैं इस इंजन की तो ये रहने वाला है Z12 engine जिसमें 3 सिलेंडर हमें देखने के लिए मिलेंगे और बहुत ही बढ़िया फ्यूल एफिशिएंसी और टॉर्क आउटपुट के साथ इस इंजन को सुजुकी लॉन्च करेगा। दूसरा इंजन ऑप्शन जो रहने वाला है वो same 1.2 litre naturally aspirated petrol रहेगा। ट्रांसमिशन ऑप्शंस की बात कर लेते हैं तो सेम 5 स्पीड मैनुअल और AMT गियरबॉक्स इस गाड़ी में देखने के लिए मिलेगा। न्यू स्विफ्ट और डिजायर कब लॉन्च होंगी तो इनको फर्स्ट हाफ ऑफ 2024 में सुजुकी की तरफ से लॉन्च कर दिया जाएगा। बढ़ते हैं अपनी सेकंड और one of the most awaited car की तरफ जो कि रहने वाला है किया सोनेट फेसलिफ्ट। किया अपने सब कॉम्पैक्ट एसयूवी सोनेट के ऊपर काफी ज्यादा काम कर रहा है और बहुत सारे स्पाई शॉट्स इस गाड़ी के हमें देखने के लिए मिले। चाइना में तो ये गाड़ी टोटली लीक भी हो चुकी है, आप लोग इमेजेस अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो। इंडियन वर्जन थोड़ा सा डिफरेंट रहेगा जहां पे बम्पर्स हमें चेंज देखने के लिए मिलेंगे। इस गाड़ी के एक्सटीरियर के बारे में बात कर लेते हैं तो इसमें हमें new DRL design, tweaked grille, new alloy wheels और कनेक्टेड टेल लैम्प्स जैसे कि हमें सोनेट में देखने के लिए मिलते हैं, कुछ उस टाइप के देखने के लिए मिलेंगे। बात करते हैं इसके इंटीरियर फीचर्स की तो इसमें हमें electric driver seat, 360 degree camera, heads up display, cooled glove box जैसे फीचर्स देखने के लिए मिलेंगे। ऐसा बताया जा रहा है कि किया सोनेट फेसलिफ्ट में अब हमें एडीएस भी प्रोवाइड किया जा सकता है, क्योंकि Hyundai ने अपनी वेन्यू में भी एडीएस अब प्रोवाइड कर दिया है। बात कर लेते हैं इस गाड़ी के इंजन ऑप्शंस की तो इस गाड़ी में हमें 1.2 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल और 1 लीटर का टर्बो पेट्रोल और साथ ही साथ 1.5 लीटर का डीजल इंजन देखने के लिए मिलेगा। सोनेट के लॉन्च डेट के बारे में बात करते हैं तो ये गाड़ी हमें 2024 के अर्ली में देखने के लिए मिल सकती है या भाई 2023 के एंड में इस गाड़ी को लॉन्च किया जा सकता है। प्राइसेस की बात करते हैं तो इस गाड़ी का प्राइस हमें 10 लाख रुपए का ऑन रोड देखने के लिए मिलेगा।
बढ़ते अपनी थर्ड कार की तरफ, जो कि रहने वाला है mahindra XUV three double O facelift. ये गाड़ी भी यार काफी ज्यादा वेटेड कार है और बहुत सारे लोग इस गाड़ी का वेट कर रहे हैं। एक्सयूवी थ्री डबल ओ में काफी डिसेंट सेल्स हमें देखने के लिए मिल जाती हैं, लेकिन अब mahindra जो एक्सयूवी थ्री डबल ओ का फेसलिफ्ट लाने वाला है वो काफी ज्यादा जबरदस्त रहने वाला है। मैं आपको बता दूं ये गाड़ी बीई इंस्पायर्ड डिजाइन के साथ आएगी। आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हो बीई गाड़ियां कुछ हमें इस टाइप की देखने के लिए मिलती हैं और इसी टाइप की कहीं ना कहीं एक्सयूवी थ्री डबल ओ भी हमें देखने के लिए मिलेगी। बात कर लेते हैं इस गाड़ी के एक्सटीरियर के बारे में, तो इसमें हमें डीआरएल डिजाइन नया देखने के लिए मिलेगा, कनेक्टेड टेल लैंप्स देखने के लिए मिलेंगे और इंटीरियर की बात करते हैं तो बहुत ही ज्यादा बढ़िया और अपडेटेड इंटीरियर इस गाड़ी में प्रोवाइड किया जाएगा। कुछ फीचर्स की बात कर लेते हैं तो पूरा का पूरा नया डैशबोर्ड जिसमें फ्लोटिंग टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम, साथ ही साथ touch AC controls mahindra provide करेगी। फीचर्स की बात करते हैं तो इसमें हमें panoramic sunroof, ADS, ventilated seats और वायरलेस चार्जिंग जैसे फीचर्स देखने के लिए मिलेंगे। इंजन ऑप्शंस की बात करते हैं तो इसमें हमें सेम 1.2 लीटर का टर्बो पेट्रोल, 1.2 लीटर का टर्बो जीडीआई और 1.5 लीटर का डीजल इंजन प्रोवाइड किया जाएगा। लॉन्च डेट की बात करते हैं तो अर्ली 2024 में mahindra की एक्सयूवी थ्री डबल ओ फेसलिफ्ट को लॉन्च कर दिया जाएगा mahindra के द्वारा। प्राइसेस की बात करते हैं तो साढ़े नौ लाख रुपए ऑन रोड प्राइस इस गाड़ी का हमें देखने के लिए मिलेगा। बढ़ते हैं अपनी फोर्थ कार की तरफ जो कि रहने वाली है टोयोटा टेजर। काफी ज्यादा अवेटेड कार है और बहुत ही ज्यादा पुश किया जा रहा है इसके लॉन्च डेट को। मैं आपको बता दूं टोयोटा टेजर रीबैज्ड वर्जन होगा मारुति की फ्रॉन्क्स का। काफी ज्यादा डिजाइन एलिमेंट्स को चेंज किया जाएगा टेजर में, जो कि फ्रॉन्क्स से थोड़ा सा डिफरेंट रहेगा। इसके एक्सटीरियर में हमें आईब्रो डीआरएल्स, एक स्मॉलर ग्रिल जो कि हमें हाई राइडर में देखने के लिए मिलती है, साथ ही साथ बहुत सारे अलग-अलग ट्वीक्स देखने के लिए मिलेंगे, जैसे कि new headlamp, refreshed bumper. Rear की बात करते हैं तो रियर ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सेम ही देखने के लिए मिलेगा जो हमें फ्रॉन्क्स में देखने के लिए मिलता है। बात करते हैं इसके इंटीरियर की तो 9 इंच का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम इस गाड़ी में प्रोवाइड किया जा सकता है। आर्कामिस के sound system, wireless charging, heads up display जैसे फीचर्स देखने के लिए मिलेंगे। बात करते हैं इस गाड़ी के इंजन ऑप्शंस की तो इस गाड़ी में हमें सेम 1 लीटर का टर्बो पेट्रोल और 1.2 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन देखने के लिए मिलेगा। इस गाड़ी के लॉन्च के बाद इसमें सीएनजी का ऑप्शन भी हमें देखने के लिए मिलेगा। प्राइसेस की बात करते हैं तो ये गाड़ी 30,000 से 40,000 थोड़ी सी एक्सपेंसिव देखने के लिए मिलेगी मारुति फ्रॉन्क्स से और इस गाड़ी को दिवाली के टाइम पे लॉन्च कर दिया जाएगा। बढ़ते हैं अपनी पांचवी कार की तरफ जो कि रहने वाली है न्यू होंडा अमेज फेसलिफ्ट। मैं आपको बता दूं होंडा अमेज का एक प्रॉपर फेसलिफ्ट हमें देखने के लिए मिलेगा। ऐसा बोल सकते हो इस गाड़ी का नेक्स्ट जनरेशन आने वाला है जो कि काफी ज्यादा सिमिलर होगा जो बाहर हमें सिडान देखने के लिए मिलती है होंडा की। इस गाड़ी के प्रॉपर जनरेशन अपडेट में हमें अपडेटेड प्लेटफॉर्म और डिजाइन देखने के लिए मिलेगा। एक्सटीरियर के डिजाइन की बात करते हैं तो new headlamps, grills, tweaked side profile, साथ ही साथ नए अलॉय व्हील्स इस गाड़ी में प्रोवाइड किए जाएंगे। कनेक्टेड टेल लैंप्स भी इस गाड़ी में देखने के लिए मिलेंगे। सारी car companies connected tail lamps रख रही हैं तो वही होंडा भी पीछे क्यों रहेगा। अंदर की बात करते हैं तो अपडेटेड डैशबोर्ड हमें देखने के लिए मिलेगा बहुत सारे प्रीमियम एलिमेंट्स के साथ। फीचर्स की बात करते हैं तो फ्लोटिंग टचस्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम जो कि सारी कार कंपनीज ऐड कर रही हैं, premium sound system, automatic climate control, powered mirror, leatherette upholstery, एम्बियंट लाइटिंग और बहुत सारे फीचर्स इस गाड़ी में आने वाले हैं। इंजन ऑप्शंस की बात कर लेते हैं तो 1.2 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन रहेगा और होंडा इस इंजन को थोड़ा सा ट्यून करके हमें प्रोवाइड कर सकती है। इस गाड़ी के लॉन्च की बात करते हैं तो सेकंड हाफ ऑफ 2024 में ये गाड़ी हमें देखने के लिए मिल सकती है। प्राइसेस की बात करते हैं तो 10 लाख रुपए ऑन रोड प्राइस इस गाड़ी का रहने वाला है। बात कर लेते हैं अपनी सिक्स्थ और बोनस कार के बारे में जो कि रहने वाली है tata की कर्व। tata की कर्व एक कूपे रहने वाली है जिसकी टेस्टिंग काफी ज्यादा जोरों शोरों से कर रही है tata. मैंने इस गाड़ी के ऊपर काफी ज्यादा डिटेल्ड वीडियो बनाया है जिसको मैं ऊपर कार्ड में लिंक कर दूंगा, आप लोग वहां से जाके इस गाड़ी का प्रॉपर वीडियो वॉच कर सकते हो। बात करते हैं इस गाड़ी के एक्सटीरियर की तो कहीं ना कहीं नेक्सॉन वाला लुक इस गाड़ी में प्रोवाइड किया गया है। रियर इसका टोटली चेंज किया गया है। अगर बात करते हैं इस गाड़ी के लॉन्च डेट के बारे में तो ये गाड़ी हमें मिड 2024 में देखने के लिए मिल जाएगी। प्राइसेस की बात करते हैं तो इस गाड़ी का प्राइस ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 10 लाख रुपए ऑन रोड प्राइस रहने वाला है। सर आप लोग मेरे को नीचे कमेंट करके बताओ कि इन पांचों में से कौन सी गाड़ी का सबसे ज्यादा वेट कर रहे हो। मैंने सारी कार्स के ऊपर एक प्रॉपर वीडियो बना रखा है जो आप लोग ऊपर कार्ड में जाके वॉच कर सकते हो और भाई कौन सी गाड़ी सबसे ज्यादा बढ़िया रहने वाली है। तो चलिए यार आज की वीडियो के लिए बस इतना ही और मैं आप लोगों से मिलूंगा अगली वीडियो में।